SAMOSA जो कि एक सबका फेवरेट स्नैक है India में, आठ साल के बच्चे से लेकर अस्सी साल के बूढ़ों तक इसे खाना पसंद करते हैं, लेकिन अफसोस Somalia में इसका नाम तक लेना मना है। इसे Somalia में सन 2011 में बैन कर दिया गया। chyawanprash India का सबसे जाने माना हेल्थ सप्लीमेंट है। कई डॉक्टर्स इसे रिकमेंड करते हैं एज ए हेल्थ सप्लीमेंट क्योंकि ये मर्क्यूरी एंड लेड लेवल्स को बढ़ाने में मदद करता है। वही कनाडा में सन 2005 में इसे बैन कर दिया गया। इसे बैन करने का रीज़न बताया गया कि ये मर्क्यूरी एंड लेड लेवल्स को बेहद बढ़ाता है। वेज हो या नॉन वेज KEBABS, ये कभी भी इंडियंस का दिल जीतने में कामयाब रहता है। लेकिन क्या आपको पता है, सिर्फ अपने ट्रेडिशंस एंड डिकोरम्स को बचाने के लिए veg and non veg kebabs ban कर दिया गया वेनिस सिटी में। मुझे तो खुशी है कि India में ये कभी नहीं हुआ। पकौड़ों से लेकर सैंडविच तक हर एक स्नैक अधूरा है। किससे? KETCHUP से। लेकिन सिर्फ India में ऐसा है। इसका एग्जैक्ट ऑपोजिट है फ्रांस में। फ्रेंच गवर्नमेंट ने इसे बैन कर दिया है और इसका रीज़न बताया गया है कि टीनेजर्स KETCHUP का एक्सेस कंजम्पशन करते हैं। आपको क्या लगता है, क्या फ्रेंच गवर्नमेंट ने बैन करके सही किया? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। JELLYCUPS, मुझे तो लगता है कि ये सारे इंडियंस की फेवरेट है। कभी ना कभी अपने लाइफ टाइम में एक बार तो खाए ही होंगे। हर एक बच्चा जानता है इसे India में, लेकिन अफसोस ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट ने इसे बैन कर दिया सन 2002 में और बताया गया कि ये जेली लाइक सब्सटेंस है जो कि फास्ट डिसॉल्व नहीं होता है और इससे चोकिंग हजार्ड भी हो सकता है। स्नैक बैनिंग में से आपको कौन सा कंट्री का बैनिंग इन सबसे सही लगता है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।